हाई फ्रेंड्स आज मैं अपने इस वीडियो में राजमा करी लाई हूं जो की खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है साथ में ये हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर भी होता है राजमा को हम दाल के रूप में भी खा सकते हैं सबजी बना के खा सकते हैं इसको इस प्रोट करके भी खा सकते हैं हमने यहां पर ओवर नाइड भीगा हुआ राजमा ले लिया था दो मीडियम साइज टमाटर दो कप के लगबग हमने यहाँ पानी ले लिया है दो रफली चॉप जाज है एक हरी मिर्च एक इंच अद्रक साथ से आठ कली लासुन के सारे खड़े मसाले हैं जो बेसिक से हमारे घर में अक्सर पाई ही जाते हैं जैसे काली मिर्च है दाल चीनी इस्तिक है दो लॉंग है एक बड़ी इलाजी एक छोटी इलाजी थोड़ा सा जीरा है तेज पत्ता है यहाँ पर बॉल में हमने दांगर के फूल जिसे पत्थर के फूल या छबीला भी करते हैं ले लिया है पोस्ता दाना है थोड़ा सा जैफल है और जावीत्री भी है इन सभी को एक साथ करके हम ग्राइंट कर लेंगे यह देखिए अब हम राजमा को सबसे पहले बॉल होने के लिए रखेंगे राजमा को हमने अच्छे से धुल लिया है अब इसको साप पानी डालके बॉल करेंगे और जो पानी इसमें बचेगा उसको हम ग्रेवी बनाएंगे वो उस पानी को फेकना नहीं है एक टेवल इस्पुन हमने नमक डाल दिया है थोड़ी सी हल्दी डाल दी है अब दो से तीन सीटी आने तक लो टू मीडियम फ्लेम पे हम राजमा को पकाएंगे राजमा के क्वालिटी पे डिपेंट करता है कि राजमा कितनी जल्दी पकेगा आप दो से तीन सीटी आने पे उसको चेक जरूर कर लिजेगा अब हम मसाले को पीछ लेते हैं यहां पर हम ग्रेंडर जार में सभी मसालों को डाल देंगे जिसको हमने प्लेट में आपको दिखन देखिए अब इसका एक फाइन पेस्ट हम बना लेंगे अ अनुनल को ऑफ यह देखिये पेस्ट बन गया है अ इसमें एक चमच की लगबग धनिया मुदर अधे नेंसे लगबग हल्दी पावडर मिस कर लेते हैं चलते हैं अब राजमा चेक कर लेते हैंब राजमा को हमने 3 city तक पकाया ह outta 3 ct आ चुकी है अब गयास का फ्लेम BANS कर देंगे और प्रेशन निकलने तक वेट कर लेते हैं ठोड़ा है यह एक बिल्कुल हो चुका आप चलते हैं हम बनाने के प्रोसेस में यहां पर हम एक टेबल इस्पून के लगभग पस्टरड आयल ले लिया है आप कोई साभी तेल यूज कर सकते हैं जो आप खाते हैं तेल गर्म हो जाने पर इसमें हम थोड़ा सा जीरा एक तेज पत्ता एक साबूत लाल मिर्च और एक पिंच के लगभग हिंग डालेंगे जीरे को चटिकने तक हम इसको थोड़ा सा फ्राइ करेंगे अब इसमें हम फाइन पेस्ट किया हुआ मसाले डालेंगे इसको लो फ्लेम पे हम 5-6 मिनट ऐसे ही पकाएंगे चला के यह देखिए मसाला थोड़ा सा हो गया है अब इसमें हम टमाटर डाल देते हैं और साथ में थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे नमक अभी हम पूरा नहीं डाल रहे हैं थोड़ा सा ही डाल रहे हैं नमक डालने से टमाटर और मसाले अच्छे से पक जाएंगे थोड़े देर क यह देखिए टमाटर गल गया है अब इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च आधा चम्मज डाल देंगे साथ में हरी कटी मिर्च अगर आप आपके पास यह नहीं है तो आप इसको इसकीप भी कर सकते हैं यह देखिए थोड़े देर के लिए इसको ढख के पका लेते हैं अब इसमें राजमा एट करेंगे और साथ में राजमे का पानी भी डाल देंगे इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है अब इसमें थोड़ा सा गरम मसाला एट करेंगे इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा यह देखिए अब थोड़े देर के लिए हम इसको ढख के पका लेंगे मसाले और टमाटर को डालने तक में हमने 10 से 11 मिनट तक का टाइम लिया है मसालों को पकाने के लिए अब ग्रेवी लगाने के बाद हम इसको 5 से 6 मिनट लो टू मेडियम फ्लेम पे पकाएंगे यह देखिए ग्रेवी पक चुकी है अब गैस बंद करके हम इसमें धनिया डाल देंगे आईए अब इसको सर्विंग बॉल में निकाल लेते हैं राजमा विल्कुल तयार है यह देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा अगर यह रेस्पी मेरी आपको पसंदा है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और कमेंट बाक्स में हमको कमेंट करके जरूर बताईएगा प्रीजआ सुट बयूटा से झाजने उनल गएकी करके करदे करें तो कितना प्राज़ कितना उन्हाः चॉती प्रे बताईब कक्गी में रूब कितना ऑट सक्षा यायूब से जूबूब